हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल क्रिकेट पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम utkarsh classes की 8 नवंबर 2020 को Rajasthan police भर्ती 2020 का जो paper हुआ था 8 नवंबर 2020 को पहली बारी में 9 बजे से 11 बजे के बीच जिस भी स्टूडेंट्स की परीक्षा हुई है वो utkarsh classes Jodhpur के द्वारा जो answer key मतलब जारी की गई है उससे अपना paper वो मिला सकता है। और क्योंकि ये पता है कि दोस्तों utkarsh classes की जो answer key है और जो मतलब लास्ट में फाइनल में ऑथेंटिक answer key आएगी उसमें एक दो क्वेश्चन का है वो डिफरेंस आ सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा का वो मतलब संभावित नहीं है, क्योंकि एक दो क्वेश्चन है कोई मान लो डिलीट कर देगा या फिर कोई आंसर चेंज भी हो सकता है, लेकिन एक दो से ज़्यादा ऐसा कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तो आप मतलब answer key मिलाएँ और अपना नेगेटिव काट के अपना स्कोर है वो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताएँ, ताकि cutoff का एक पता चल सके कि लोगों के है वो कितने मार्क्स हैं वो बन रहे हैं, कितने क्वेश्चन सही बन रहे हैं। तो दोस्तों नेगेटिव कितनी काटनी है आप सबको पता होगा कि आपके paper में नेगेटिव मार्किंग है वो एक बटा चार है, मतलब चार क्वेश्चन आपके गलत होने पर आपको एक सही क्वेश्चन है वो मतलब माइनस करना है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में हम समझते हैं, मान लीजिए आपने 112 क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट किए थे, तो आपने 12 क्वेश्चन उसमें से गलत कर दिए। मान लो 112 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए और 12 क्वेश्चन है वो गलत कर दिए, तो आपको 112 में से 12 तो गलत होने से घट जाएँगे, मतलब 100 बचे, और 100 में से आप एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग होने के कारण 12 से आप एक बटा चार करोगे तो 3 क्वेश्चन है वो सही भी आपके मतलब माइनस करने हैं आपको, तो लास्ट में आपके सही क्वेश्चन बचेंगे वो 97 बचेंगे। तो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है कि 97 क्वेश्चन राइट है और ओबीसी कैटेगरी या फिर जनरल मेल और फीमेल, ये चीज़ आप सब कमेंट बॉक्स के अंदर बताएँगे तो आपको मतलब cutoff का थोड़ा अंदाज़ा लग सकता है कि लोगों के कितने सही हैं और आपके कितने सही हैं। और इसके अलावा दूसरों के आप सब कमेंट करेंगे तो दूसरों को भी कोई और आपके नंबर देख सकता है और आप किसी दूसरे के देख सकते हैं। तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारा ये answer key। मैं आपके सामने मतलब धीरे धीरे इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप answer key से अपने paper से इसको मिलान कर लीजिए और अपना स्कोर है वो जान लीजिए, क्योंकि लोगों के मन में मतलब किसी की भी स्टूडेंट के मन में ये मतलब होती है कि यार मेरा paper ऐसा हुआ है, ये क्वेश्चन मेरा सही है या नहीं है, तो आपको थोड़ी सी मतलब मन में ये सांत्वना मिल जाएगी कि यार हाँ इतने क्वेश्चन मेरे काट पीट के बच रहे हैं। तो दोस्तों आप मिला सकते हैं। मैं धीरे धीरे इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ। और दोस्तों paper है वो ज़्यादा टफ नहीं आया था, ये तो मैंने भी देखा है, paper पढ़ाया पढ़ाया तब मतलब लगभग छः तारीख को जो paper हुआ था उसी के अनुरूप ये paper लग रहा है। सात तारीख में जो मतलब दूसरी पारी का paper और टोटल मिला के हम बात करें तो चौथी पारी का paper थोड़ा टफ था, लेकिन आज वाला paper फिर से इजी है। इसमें भी रीजनिंग है और कंप्यूटर है, लगभग एक जैसे ही हैं। छः तारीख के लगभग paper है वो समान स्तर का है। उम्मीद है आपको मतलब पूरे पूरे क्वेश्चन आ रहे होंगे।
आपका पेपर है वो अच्छा हुआ होगा। दोस्तों आप पूरा पेपर मिलान कीजिए और स्कोर है वो कमेंट बॉक्स के अंदर बताएँ, ताकि कट ऑफ का कुछ पता चल सके कि कट ऑफ वो कितनी जाने वाली है, क्योंकि पेपर बहुत ही ईजी है। इसमें सबसे जो काम सबसे ख़राब है वो है कि दो घंटे में 150 क्वेश्चन थे। पेपर इजी आने की वजह से लगभग सभी स्टूडेंट को क्वेश्चन आ रहे थे, लेकिन कर नहीं पाए टाइम की कमी से। दोस्तों सत्ताईस का क्वेश्चन है, इसके ऑप्शन ऊपर है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दीजिए। और इसमें ऑप्शन नंबर एक घटना बी प्रभाव है और घटना ए इसका तत्कालिक और प्रमुख कारण है। घटना मतलब ऑप्शन नंबर ए घटना ए प्रभाव है और घटना बी इसका तत्कालिक और प्रमुख कारण है। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। रेड पेन के अंदर के लिखा हुआ है दोस्तों आंसर। फिर उनतीस का क्वेश्चन तो यहाँ पे है और इसकी ऑप्शन है ये धारणा एक और दो नहीं तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। तैतीस में है एम एस डोस। फिर बात करते हैं आगे, तो ये देखिए दोस्तों संग्रहित या स्टोर किए जाते हैं, इसे हार्ड डिस्क कहते हैं। ये क्वेश्चन पहले पेपर में भी आया था। निम्नलिखित में से कौन से एक वेब ब्राउजर है, इसमें सफारी होगा। तो दोस्तों पैंतालीस वाला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट का आकार पूर्व निर्धारित स्वरूपण या फॉर्मेटिंग सेट करने व रंग इत्यादि के लिए कौन किसका उपयोग किया जाता है, तो इसमें है word art, option number D इसका राइट है। फिर ये देखिए बावन तिरपन आप मिला लीजिए, वीडियो को प्यूज करके आप रोक के देख सकते हैं कि आपने क्या किया है, कौन सा आंसर आपने टिक किया है। और दोस्तों आंसर पेपर से आंसर मिलाने के बाद अगर आपको टाइम हो तो आप मतलब ओ एम आर सीट में भी गोले हैं वो कैसे आपने काले लिखे हैं ये भी मिलान कर लीजिए, ताकि आपके बाद में मतलब ये ना हो कि यार मेरे नंबर तो ज़्यादा थे और मेरिट में मेरा नंबर नहीं आ रहा है। क्योंकि दोस्तों बहुत से मतलब जल्दी में बढ़ने के चक्कर में गलत टिक हो जाते हैं ओ एम आर सीट के अंतर्गत। फिर है दोस्तों रोहतांग दर्रा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है, इसके ऑप्शन अलग हैं, ऊपर है मतलब हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो रोहतांग दर्रा वो हिमाचल प्रदेश में है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है। फिर है सेवेंटी फाइव का क्वेश्चन आप देख सकते हैं, प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर में, ये तो रिपीट हुआ है क्वेश्चन। फिर दोस्तों ये इक्यासी नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के तहत कौन एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो दोस्तों ये ऑप्शन इसके ऊपर है और संसद में महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण प्रदान करना ये नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। फिर है दोस्तों ये देखिए क्वेश्चन यहाँ पे एटी सिक्स का कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का केसरिया रंग किसका प्रतीक है, सत्य, साहस, बलिदान, समृद्धि, दृढ़ निश्चय। तो इसका ऑप्शन नंबर बी साहस और बलिदान वो राइट हो जाएगा। फिर इसी प्रकार दोस्तों ये देखिए 93 गारो पहाड़ियाँ भारत के किस भाग में स्थित हैं, इसके ऑप्शन यहाँ पे ऊपर दिए रखे हैं, उत्तर, उत्तर पूर्व, दक्षिण, दक्षिण पश्चिम। तो इसका हो जाएगा उत्तर पूर्व में।
कौन एक सिंथेटिक फाइबर है तो इसका हो जाएगा रियान, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। स्त्री धन का अर्थ है दोस्तों विवाह के समय जो उपहार और जेवर लड़की को दिए जाते हैं या वधु को दिए जाते हैं वो स्त्री धन कहलाता है। फिर नाइन्टी नाइन सौ आप वीडियो को प्यूज करके पूरी की मिलाएँ। फिर है दोस्तों 104 का क्वेश्चन, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम के अनुसार किसी भी संस्था जिसमें 10 या 10 से अधिक लोग काम करते हैं वहाँ किस प्रकार की समिति का गठन किया गया है? तो इसके ऑप्शन ये देखे दे रखे हैं और इसका आंसर है वो आंतरिक शिकायत समिति, ऑप्शन नंबर ए है इसका राइट होगा। ये की है दोस्तों utkarsh classes की है। फिर ये महाराणा प्रताप पंद्रह सौ बहत्तर में गद्दी संभाली थी। बहुत ही मतलब क्वेश्चन है वो एकदम से ऊपर ऊपर से आए हैं, आपके डीपली है वो नहीं पूछे गए हैं कोई भी क्वेश्चन, कोई एक आध क्वेश्चन हो सकता है। फिर दोस्तों राजस्थान का लगभग कितने प्रतिशत भूभाग मरुस्थलों से घिरा हुआ है? इसके ऑप्शन ऊपर दे रखे हैं चालीस परसेंट, इक्कीस परसेंट, इकसठ परसेंट और इक्यासी परसेंट। तो लगभग इकसठ परसेंट है वो मरुस्थल से घिरा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट हो जाएगा। राजस्थान की सबसे लंबी नदी है चंबल हो जाएगा। फिर इसके बाद हम बात करें तो ये देख सकते हैं राजस्थान में किस क्षेत्र में बहुतायत में काली मिट्टी पाई जाती है, तो हाड़ौती का क्षेत्र होता है वो सौ परसेंट योगदान है वो वोलास्टोनाइट का है। भारत में, राजस्थान में, भारत में मतलब सोने का उत्पादन राजस्थान में नहीं होता है दोस्तों, मैंने भी बताया था ये आंसर, ये देख सकते हैं पूरी आंसर की आप। फिर दोस्तों ये एक सौ चौंतीस का क्वेश्चन है कि राजस्थान विधानसभा 2018 में सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी ने कितनी सीटों पर विजय प्राप्त की थी? एक सौ दो, बानवे, सत्तानवे, एक सौ सात। तो दोस्तों इसमें मतलब स्टार लगा हुआ है कि जितनी सीटें जीती थी वो ऑप्शन में नहीं आया इसमें, क्योंकि कांग्रेस ने जीती थी सीट 99, फिर एक उपचुनाव में जीती थी वो मतलब महिला थी, क्या नाम था उसका ध्यान में नहीं आ रहा है, तो फिर सौ हुई थी, पहले 99 थी, ये ऑप्शन में नहीं है, तो ये क्वेश्चन है वो डिलीट हो जाएगा। और दोस्तों डिलीट क्वेश्चन की मैं आपको बता दूं कि जो क्वेश्चन डिलीट होता है वो मतलब उसके मार्क्स हैं, जैसे एक क्वेश्चन आपका आधा मार्क्स का है तो आधा मार्क्स है वो बराबर बराबर बांट दिया जाएगा एक सौ उनचास बाकी के क्वेश्चनों में। राजस्थान में झूम खेती को वालरा के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, ये क्वेश्चन पहले भी आया था। अधिकतम सदस्य संख्या लोकसभा में पाँच सौ बावन होती है, ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। राजस्थान में तीन सीजन की फसल होती है। राजस्थान राज्य में लोकसभा की सीटें वो पच्चीस हैं। परोपकारिणी सभा वो स्वामी दयानंद सरस्वती ने बनाई थी। और ये इधर वाले आप देख सकते हैं, आपने देखे होंगे। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र वो भरतपुर में है। अजमेर शरीफ मोइनुद्दीन चिश्ती, अजमेर शरीफ का क्वेश्चन वो पहले वाले पेपर में भी आया था। तो ये एक सौ सैंतालीस का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सम्मिलित नहीं है। बरौली मंदिर है वो रावतभाटा, एकलिंग जी मंदिर जयपुर। दोस्तों कितना आसान आया है, एकलिंग जी का मंदिर है वो उदयपुर में है।
तो इस प्रकार दोस्तों राज्यवर्धन सिंह राठौड़ लास्ट क्वेश्चन है का जन्म राजस्थान में जैसलमेर में हुआ था। इसका क्वेश्चन राज्यवर्धन सिंह राठौड़ से संबंधित शायद सात तारीख वाली एग्ज़ाम में भी आया था। तो दोस्तों इस प्रकार 150 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। आपने answer key मिला के अपना स्कोर ज़रूर कमेंट बॉक्स के अंदर साझा करें और आप भी दूसरों का देखें, आप खुद बताएँगे तो दूसरों भी देख पाएँगे और दूसरों का स्कोर आप भी जान पाएँगे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी आज शाम वाला paper लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।